Hello friends, welcome to my YouTube channel commerce concepts for you. आपका मेरे इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे topic 2 of unit 9, that is contract of guarantee. So mainly इस वीडियो में हम बात करेंगे contract of guarantee होता क्या है, ओके, और कौन-कौन सी पार्टीज इस कॉन्ट्रैक्ट में इन्वॉल्व होती हैं, इस कॉन्ट्रैक्ट का नेचर क्या है, and most important difference between contract of indemnity and contract of guarantee. Okay, so friends, अगर अभी तक आपने फर्स्ट 4 यूनिट्स नहीं करी हैं तो वो भी कर लीजिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। सो टाइम को वेस्ट किए बिना स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। चलिए सबसे पहले बात करते हैं contract of guarantee है क्या, इसके मीनिंग के बारे में। ओके, एज पर सेक्शन 126, देखो क्वेश्चन निकल के आया कि contract of guarantee कौन से सेक्शन में, अ, बता रखा है, कौन से सेक्शन में डिफाइन कर रखा है। सो ये section 126 of Indian contract act 1872, तो कई बार सेक्शन भी पूछ लिए जाते हैं, तो इसमें contract of guarantee को डिफाइन किया गया है। Means a contract to perform the promise made or discharge the liabilities of the third person in case of failure of to discharge such liabilities. मतलब कि एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है जिसके अंदर हम थर्ड पर्सन के रिगार्डिंग एक guarantee देते हैं कि अगर थर्ड पर्सन अपना कॉन्ट्रैक्ट फुलफिल नहीं कर पाया तो उसके बदले में कॉन्ट्रैक्ट जो है जिस पर्सन ने guarantee दी है वो फुलफिल करेगा। Okay, so contract of guarantee means a contract to perform the promise made और discharge the liabilities of third person, third person. कि अगर किसी दूसरे पर्सन ने, मान लो कि एक ए है एक बी है, इन दोनों पर्सन के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ किसी चीज के रिगार्डिंग। अब ए कहता है कि भाई बी को मैं तेरे ऊपर किस चीज के बिहाफ पर विश्वास करूं, मैं तेरे ऊपर विश्वास क्यों करूं कि तू मेरा con-, जो मैं हमारे बीच में कॉन्ट्रैक्ट है तो उसको फुलफिल करेगा या नहीं करेगा। तो बी कहता है भाई मेरा एक दोस्त है सी जिसको ए भी जानता है, वो कहता है कि भाई ये मेरा अच्छा दोस्त है और इसको तू भी जानता है, तो हम इसको गारंट-, गारंटर बना लेते हैं, ठीक है। अगर कोई, मैं अगर मान लो कि मैं आपको, मैं अपने कॉन्ट्रैक्ट को फुलफिल नहीं कर पाया, मैं अपने ऑब्लिगेशंस को फुलफिल नहीं कर पाया, तो मेरे बिहाफ पर तेरे को क्लेम कौन देगा, सी। ओके, तो इसे कहते हैं contract of guarantee, जहां पे एक पर्सन जो है guarantee लेता है अनदर पर्सन की, ओके, उसकी ऑब्लिगेशंस की। अगर वो ऑब्लिगेशन फुलफिल नहीं कर पाया तो उसके बिहाफ पर ऑब्लिगेशन कौन फुलफिल करेगा, जो guarantee ले रहा है। ओके, ये जनरली बैंक के केस में आपने देखा होगा, कई बार अगर एक पर्सन लोन लेने जाता है तो और उसका लोन अगर पास नहीं होता तो वो उसको बैंक वाले कहते हैं कि अपने साथ में कोई guarantee, गारंटर लेके आओ, ठीक है। तो जब वो लाता है, जो एक, जो बंदा एक नॉर्मली फुल वेल सेटल होता है तो उसको गारंटर बनाया जाता है, ठीक है। अगर कल को वो पर्सन लोन की किस्तें नहीं चुका पाता तो जो गारंटर होता है उसको बुलाया जाता है, तो उसके ऊपर सारी जो लाइबिलिटीज हैं उसके ऊपर ट्रांसफर कर दी जाती हैं। ओके, तो ये बात होती है contract of guarantee. अब एक एग्जाम्पल दे रखा है, Mister X advances a loan of rupees 25,000 to Mister Y. अब यहाँ पे दो पर्सन है, एक एक्स है एक वाई है। एक्स जो है लोन देते हैं 25,000 रुपए का वाई को, and Mister Z promise in that case Mister Y fails to repay the loan. अगर मिस्टर वाई जो है लोन रीपे नहीं कर पाते, लोन को पे नहीं कर पाते, तो मिस्टर जेड जो है वो प्रॉमिस करते हैं कि अगर ये लोन को पे नहीं कर पाया, रीपे नहीं कर पाया, तो उसके बदले में मैं इसका लोन क्या करूंगा, आपको रीपे करूंगा।
Okay, then he will repay the same. In this case, a contract of guarantee, Mr. X is a creditor, Mr. Y is a principal debtor और Mr. Z is a surety. तो इसमें कितनी पार्टीज इन्वॉल्व है? थ्री पार्टीज इन्वॉल्व हैं, ठीक है। अब इन थ्री पार्टीज के बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। चलिए, अब सबसे पहले पार्टी है श्योरिटी। अब श्योरिटी कौन है? जो पर्सन guarantee ले रहा है किसी दूसरे पर्सन की, वो कौन है? श्योरिटी। याद रखना, देखो कई बार डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाता है कि contract of guarantee में कितनी पार्टीज हैं, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी में कितनी पार्टीज हैं, तो ये सारी पार्टीज आपको पता होनी चाहिए। जो contract of guarantee में मेनली थ्री पार्टीज है, कौन कौन सी है? सबसे पहले श्योरिटी। श्योरिटी कौन होता है? जो guarantee ले रहा है। ओके, जो guarantee ले रहा है वो कौन है? Surety. A surety is a person giving a guarantee in a contract of guarantee. तो जो guarantee मतलब दे रहा है, मतलब कि किसी थर्ड पर्सन की जो है, जो इसके बीच में कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है उसकी guarantee, जो प्रिंसिपल डेटर्स की guarantee जो है वो ले रहा है, तो ये कौन होगा? श्योरिटी। प्रिंसिपल डेटर कौन होगा? A principal debtor is a person for whom the guarantee is given in a contract of guarantee. जिसके, जिसके बिहाफ पर guarantee दी जा रही है श्योरिटी के थ्रू, वो कौन है? प्रिंसिपल डेटर। और प्रिंसिपल क्रेडिटर कौन है? The person to whom the guarantee is given, जिसको guarantee दी जा रही है वो कौन है? Principal creditor. अब एक एग्जांपल के थ्रू आपको समझ आएगा, ये एग्जांपल हम ले लेते हैं। यहाँ पे मिस्टर एक्स था, वो लोन दे रहा था वाई को ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज का। सो एक्स को हमने पैसे पे करने हैं ना, हमने पैसे उसको वापस देने हैं, वाई ने पैसे वापस देने हैं, तो ये हो गया क्रेडिटर, ठीक है। मिस्टर वाई हो गया जिसने पैसे लिए हैं, वो कौन हो गया? डेटर। वो कौन हो गया? डेटर हो गया। एंड मिस्टर जेड जो guarantee ले रहे हैं वाई की, वो कौन हो गए? श्योरिटी। I hope आपको तीनों पार्टी क्लियर हो गई होंगी। चलिए अब बात करते हैं काइंड्स ऑफ guarantee. अब guarantee कितने तरह की होती है? तो there are mainly two types, एक होती है स्पेसिफिक guarantee, एक होती है कंटिन्यूइंग guarantee. अब नाम से रिकमेंड हो रहा है स्पेसिफिक guarantee क्या होती है और कंटिन्यूइंग guarantee क्या होती है। स्पेसिफिक guarantee, अगर जो guarantee किसी स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के लिए, स्पेसिफिक ट्रांजैक्शन के लिए दी जा रही है या सिंगल डेप्ट के लिए दी जा रही है, वो होती है कौन सी? स्पेसिफिक guarantee, ठीक है। अब जैसे कि a specific guarantee is for a single डेप्ट और specified transaction, it comes to an end when डेप्ट हैज बीन पेड। मान लो कि मैंने बैंक से लोन लिया पचास हजार रुपए का, ठीक है, उस पचास हजार पर्टिकुलर उस फिफ्टी थाउजेंड रुपीज के लिए ही guarantee दी जा रही है किसी एक पर्टिकुलर पर्सन के थ्रू, मेरे नोन वाले पर्सन के थ्रू, उसके थ्रू guarantee दी जा रही है, तो ये हो गया स्पेसिफिक guarantee, क्योंकि एक पर्टिकुलर पचास हजार रुपए के लोन की ही रिगार्डिंग उसके ऊपर लाइबिलिटी है गारंटर के ऊपर। अगर पचास हजार से ऊपर साठ हजार का भी लोन हुआ है तो उसके दस हजार के पे लाइबिलिटी नहीं है, सिर्फ एक पचास हजार पे की रिगार्डिंग ही लाइबिलिटी है। तो एक स्पेसिफिक ट्रांजैक्शन के रिगार्डिंग लाइबिलिटी जो होगी वो होगी स्पेसिफिक guarantee. उसके बाद आती है कंटिन्यू guarantee. अब कंटिन्यू guarantee एक सीरीज ऑफ ट्रांजैक्शन के लिए जो लाइबिलिटी होगी, ठीक है। एक continue guarantee is a type of guarantee which applies to a series of transaction, जहां पे ट्रांजैक्शन जो है सीरीज में हो रही है, लगातार कंटिन्यूइंग सीरीज में हो रही है। A continue guarantee can be revoked at any time by the surety for future transaction. तो इस guarantee को कभी भी रिवोक किया जा सकता है, कभी भी ब्रोक किया जा सकता है एक नोटिस के थ्रू। अगर गारंटर कहते हैं कि बस भाई मैं यहाँ तक की guarantee लूंगा, इसके बाद की आगे की जिम्मेवारी मेरी नहीं है, तो वो कभी भी इसको रिवोक कर सकता है कंटिन्यू guarantee के अंदर। तो ये चीज असर्शन रीजनिंग में पूछी जा सकती है। सो कंटिन्यू guarantee में गारंटर के पास राइट होता है कि वो अपनी जो guarantee है किसी भी टाइम रिवोक कर सकता है, लेकिन स्पेसिफिक guarantee में ऐसा कोई राइट नहीं होता। ओके, अब इसका एग्जांपल हम ले लेते हैं। मान लो कि एक फर्नीचर परचेज करा, मान लो एक पर्सन है एक्स, एक्स गया एक फर्नीचर शॉप पे, उसको काफ़ी सारा उसने मान लो कि अपनी लड़की की शादी करनी थी, उसने दहेज ले देना होता है, तो उसमें काफ़ी सारा फर्नीचर, एक उसने बेड ले लिया, फ्रिज ले लिया और उसके बाद अलमीरा ले लिया, तो ये सब चीज़ें मिला के 2 लाख का उसने फर्नीचर खरीद लिया। अब वो कहता है कि भाई उसके बाद पैसे तो थे नहीं, अब सेलर कहता है कि भाई मैं तो वो किस बिहाफ पे दे दूँ, इंस्टॉलमेंट पर किस बिहाफ पे दे दूँ, तो वो कहता है, एक्स कहता है कि मेरे भाई में एक पर्सन है जो आपको भी जानता है, अच्छा आपसे फर्नीचर लेता रहता है पहले, तो आप उसकी guarantee ले लो। वो कहता है ठीक है। अब यहाँ पे जो ट्रांजैक्शन है उसने इंस्टॉलमेंट बना दी उसकी, उसने कहा कि हर महीने तेरे को पाँच पाँच हज़ार मेरे को देने हैं, तो यहाँ पे जो guarantee, guarantee बनेगी वो होगी कंटिन्यू guarantee, क्योंकि हर महीने की जिम्मेवारी किसकी है, उस गारंटर की है जिसने guarantee ली है, ओके, जिसने उस पर्सन की guarantee ली है। तो यहाँ पे जो guarantee बनेगी वो कंटिन्यू guarantee होगी। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए अब आते हैं डिस्चार्ज ऑफ श्योरिटी। अब श्योरिटी जो है अपने कॉन्ट्रैक्ट से किसी भी टाइम डिस्चार्ज कर सकता है, मतलब कि जब उ-, कुछ कंडीशन ऐसी हैं कि जिसके अकॉर्डिंग वो अपनी guarantee को खत्म कर सकता है कि बस वो आगे नहीं लेना चाहता, आगे कंटिन्यू करना चाहता है। अब ऐसे ऐसे कौन से केसेस हैं उसके बारे में स्टडी करते हैं। By giving notice of revocation, कि भाई अब श्योरिटी कहता है कि भाई मेरे को इस अपने बंदे पर ही यकीन नहीं है, अब मैं इसको खत्म करना चाहता हूँ, तो वो क्या कर सकता है, एक नोटिस दे सकता है, एक नोटिस देके उस guarantee को क्या कर सकता है, समाप्त कर सकता है, ठीक है। उसके बाद है in case of death of surety, अगर श्योरिटी की डेथ हो जाएगी, अगर जिसने guarantee ली थी उसी की ही डेथ होगी, तो इसका मतलब क्या है कि आगे guarantee अब लेने वाला कोई नहीं है, तो अब प्रिंसिपल डेटर के ऊपर ही सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाएगी। In case the creditor release the debtor and make any omission due to which results in the discharge of principal debtor's liability. अब मान लो कि दोनों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट चल रहा था प्रिंसिपल क्रेडिटर और डेटर के बीच में, अब मान लो कोई ऐसी मिस्टेक हुई कि क्रेडिटर को लगा कि डेटर ने सारे पैसे दे दिए, क्रेडिटर को लगा डेटर ने सारे पैसे दे दिए और उसने खाता उसका बंद कर दिया, लेकिन बाद में जब उसको रियलाइज हुआ कि नहीं अभी तो कुछ इंस्टॉलमेंट्स रह रही थी, तो अब इस केस में क्या होगा, इस केस में जो है जो श्योरिटी था उसकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी। क्यों? क्योंकि क्रेडिटर ने अपना अकाउंट क्लोज कर चुका है, उसने कहा था कि पहले कह दिया था कि बंद हो चुका है, अब उसकी श्योरिटी की कोई guarantee नहीं है, उसकी एक टाइम तक थी, उसका फुलफिल हो चुका, तो इस केस में भी जो है guarantee जो है डिस्चार्ज हो जाएगी श्योरिटी की। When the principal debtor make payment, अब एक बात बताओ, जब प्रिंसिपल डेटर सारी पेमेंट्स कर देगा, अगर उसने बैंक से लोन लिया था 5 लाख और 5 लाख का रीपे कर दिया, तो अब किस चीज़ की guarantee रहेगी? अब guarantee सारी क्या हो गई, खत्म, श्योरिटी डिस्चार्ज कर दिया, guarantee डिस्चार्ज हो चुकी है। When the creditor enter into an arrangement with the principal debtor for not to sue him or to provide extra time for payment of debt, जब अब डेटर खुद ही क्रेडिटर के साथ एग्रीमेंट में आ गया कि भाई थोड़ा टाइम और एक्सटेंड कर दे, हालांकि जो श्योरिटी था उसने कहा था कि मैं 5 महीने की guarantee दे सकता हूँ, इससे ज़्यादा नहीं करूंगा, लेकिन 5 महीने से ऊपर हो गया और डेटर ने जो है उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लिया क्रेडिटर के साथ कि थोड़ा टाइम और एक्सटेंड कर दो, तो जो एक्स्ट्रा टाइम है उसकी guarantee कौन नहीं ले रहा, श्योरिटी नहीं ले रहा, तो डिस्चार्ज हो जाएगा हमारा contract.
The surety will be discharged when the creditor does any act which is inconsistent with the right of surety. अब जब कॉन्ट्रैक्ट होता है डेटर के बीच में, क्रेडिटर के बीच में और श्योरिटी के बीच में, उस टाइम जो कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होती है। अगर क्रेडिटर जो है उस टर्म्स एंड कंडीशन के बाहर जाकर कुछ एक्ट कर रहा है तो इसका मतलब कि वहां पे जो कॉन्ट्रैक्ट है वो क्या हो गया, डिस्चार्ज हो गया। ओके, इसका मतलब अब जो है श्योरिटी जो है लाइबल नहीं रहेगा उस कॉन्ट्रैक्ट के लिए। ठीक है, तो आपको आई होप कि क्लियर हो गया होगा। चलिए अब बात आती है कि आपने इंडेमनिटी अगर प्रीवियस वीडियो नहीं देखी तो आपने कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी भी स्टडी किया होगा और अब कॉन्ट्रैक्ट ऑफ guarantee भी स्टडी कर लिया। अब इन दोनों में कुछ ना कुछ डिफरेंस है। आई होप अगर आपने पढ़ा होगा तो दोनों में एक जैसे ही लगते होंगे कि उसमें भी लॉस का ही था, ठीक है, इसमें भी guarantee ली जा रही है, तो कहीं ना कहीं कुछ कुछ सिमिलरिटी भी है, अब कुछ डिफरेंस भी है। उस डिफरेंस को पढ़ते हैं। सबसे पहला डिफरेंस तो है कि in a contract guarantee there are three parties. इस guarantee कॉन्सेप्ट में हमने थ्री पार्टीज के बारे में पढ़ा, कौन कौन सी, श्योरिटी के बारे में, क्रेडिटर के बारे में और डेटर के बारे में। लेकिन in the contract of indemnity there are two parties. कौन कौन सी थी, एक तो था प्रोमिसर और एक था प्रोमिसी। ठीक है, एक इंडेमनीफायर एक था इंडेमनिटी। ओके, तो टू पार्टीज थी। In case of contract of guarantee the liability of surety is secondary. अब यहाँ पे श्योरिटी की जो लाइबिलिटी है सेकेंडरी है, क्यों? क्योंकि पहली बात आती है डेटर की, पहले सारा हिसाब किताब डेटर छुट्टा करेगा, अगर उसके बस की नहीं रहा, अगर कल को वो इंसॉल्वेंट हो जाता है, तब बात आती है guarantee की, तो उसकी सेकेंडरी लाइबिलिटी है यहाँ पर guarantee श्योरिटी की। ठीक है, whereas in case of contract of indemnity the liability of promisor is primary. लेकिन जो इंडेमनिटी है, जो प्रोमिसर है, जो प्रोमिस कर रहा है, उसकी जो लाइबिलिटी है वो कौन सी रहेगी, प्राइमरी। ओके, ठीक है, जो इंडेमनीफायर है। चलिए अब है surety provides guarantee only when requested by the principal debtor. अब जो in case of guarantee, contract of guarantee, surety क्या है, तभी guarantee प्रोवाइड करेगा जब रिक्वेस्ट की जाएगी डेटर के थ्रू, जब वो डेटर का नोन का पर्सन होगा या डेटर के थ्रू उसके रिक्वेस्ट की जाएगी, अदरवाइज वैसे थोड़ा ना कोई बीच में आएगा कि guarantee देना, ठीक है मैं इसकी guarantee लेता हूँ। Okay, but in case of contract of indemnity, indemnifier is not required to act at the request of debtor. Indemnifier वहां पे दो ही पार्टी है, एक इंडेमनीफायर एक इंडेमनीफायर है, ठीक है, तो उसको कोई वहां पे थर्ड पर्सन तो है नहीं, तो इंडेमनीफायर ही क्या होगा, उसको किसी को रिक्वेस्ट नहीं करनी पड़ेगी, वो खुद ही लाइबल होगा अपने कॉन्ट्रैक्ट को फुलफिल करने के लिए। Surety is eligible to proceed against the principal debtor on payment of debt. Surety क्या है, अब मान लो कि मान लो प्रिंसिपल डेटर जो है अपना कॉन्ट्रैक्ट को फुलफिल नहीं कर पाया, तो उसके बिहाफ पर क्लेम किसने दिया, श्योरिटी ने। अब श्योरिटी जो है लाइबल है, वो केस कर सकता है प्रिंसिपल डेटर के ऊपर, क्योंकि उसके बिहाफ पर उसने क्लेम करा ना किसको, प्रिंसिपल क्रेडिटर को। अब उसके पास राइट है कि वो केस कर सकता है किसके ऊपर, डेटर के ऊपर, ठीक है, अपने डेप्ट को निकलवाने के लिए। In case of principal debtor fails to pay the debt, ठीक है, indemnifier can not sue third party. लेकिन इंडेमनीफायर किसी थर्ड पर्सन पर थोड़ा ना जाएगा, वहां पे है ही दो पार्टी, एक इंडेमनीफायर एक इंडेमनीफायर है, ठीक है, तो वो किसी थर्ड पार्टी के तो नेम पर थोड़ा ना कुछ केस कर सकता है, नहीं कर सकता, इसलिए ऐसा नहीं हो सकता किसमें, इंडेमनिटी के केस में। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा।
So thank you friends for listening and don't forget to subscribe my channel. अगर आप एक कॉमर्स स्टूडेंट हैं और, अ, नेट की प्रिपरेशन भी कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Hit like if you really enjoy the video. अगर सही में वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ को लाइक जरूर कीजिएगा, आपका एक लाइक कहीं ना कहीं मोटिवेट करेगा। Follow me on Unacademy if you are really, uh, preparing for UGC NET commerce. अगर नेट कॉमर्स की तैयारी कर रहे हो तो आप, uh, मेरे को Unacademy पर भी फॉलो कर सकते हो, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड कर दूंगा। ऑलरेडी चार यूनिट्स मैं वहाँ पर डाल चुका हूँ। So again thank you friends for watching.